बात की। उन्होंने कहा कि गठबंधन का धर्म है, तभी Om Prakash Rajbhar गाली देकर भी कैबिनेट का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि राजभर को सरकार में रखने की मजबूरी बीजेपी की नहीं है।
यूपी के श्रम मंत्री Swami Prasad Maurya दिल्ली मौजूद हैं। Swami प्रसाद जी, Om Prakash Rajbhar का जिस तरह से बयान आया है, साफ तौर पर उन्होंने कहा कि बार बार चुनाव जब होता है तो Om Prakash Rajbhar इस तरह का बयान देते हैं कि उन्हें मंदिर मस्जिद नहीं चाहिए, गरीबों के गुलाम हैं, पिछड़ों के गुलाम हैं। आपको लगता है कि ये आंख दिखाने वाली बात है?
Om Prakash Rajbhar जी की इस प्रकार की अगर बयानबाजी नहीं होती तो मीडिया आज उस पर चर्चा नहीं कराता, और मीडिया में बने रहने के लिए ही Om Prakash Rajbhar जी इस प्रकार का बार बार बयानबाजी करते रहते हैं। इनके बयान को अन्यथा नहीं लिया जाना चाहिए, क्योंकि इस प्रकार का बयान एक बार नहीं हजार बार दे चुके हैं। हमेशा कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की गुलामी नहीं करेंगे, हम इस्तीफा देंगे, लेकिन उसको व्यवहारिक रूप में करते नहीं।
लेकिन क्या मजबूरी है बीजेपी को उनके साथ रखने की?
ये बीजेपी की मजबूरी नहीं, ये ओम प्रकाश की राजभर की मजबूरी है। अपनी पार्टी का जनाधार बढ़ाने के लिए, अपनी पार्टी कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए इस प्रकार का अनाप शनाप बयानबाजी देने के वो आदी हो चुके हैं और इसी क्रम में देते हैं। इसके सिवाय इसका और कोई मतलब नहीं।
आपसे बात करने के लिए शुक्रिया। कैमरामैन आशीष के साथ पुष्कल, Bharat Samachar.